प्लास्टिक प्रोडक्ट सेक्टर की कंपनी EPL share कंपनी को मोतीलाल ओसवाल ने 250 रुपए के टारगेट दिए हैं। तो शुरू में हम इस कंपनी के बारे में जानकारी, साथ में कंपनी की वित्तीय स्थिति, रिटर्न की जानकारी भी इस आर्टिकल में देने वाले हैं। ब्रोकरेज फर्म के अनुसार EPL share कंपनी ने ब्राजील मार्केट में कॉस्मेटिक और फार्मा में ऑटोमेशन इनोवेशन द्वारा ब्राजील मार्केट में अपनी पकड़ बना रहा है, जिसके तहत ये कंपनी को मोतीलाल ओसवाल ने 250 रुपए के टारगेट तय किए गए हैं। वर्तमान में इस कंपनी का बावन वीक हाई लेवल दो सौ छत्तीस दशमलव एक पाँच रुपये का है, तो वर्तमान में ये स्टॉक दो सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। कंपनी का पिछले तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ चौबीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत का है, तो रेवेन्यू ग्रोथ चौदह दशमलव पाँच चार प्रतिशत का है। तो तीन साल में इस स्टॉक में दस प्रतिशत की गिरावट कर चुकी है। पिछले एक साल में भी कंपनी के सात प्रतिशत की गिरावट दर्ज है। धन्यवाद।